तो फ्रेंड्स, स्वागत है फिर से आप सभी का Technical Tips के यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को gb WhatsApp में blue tick की दो सेटिंग्स बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, ये blue tick की दो setting जो है बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट सेटिंग्स है। अगर दोस्तों ये blue tick की दो सेटिंग्स के बारे में अगर आप जान लेते हो तो दोस्तों मेरी आप सभी से गारंटी है कि आप 100% इस ट्रिक का जरूर से इस्तेमाल करोगे, अगर दोस्तों आप भी gb WhatsApp यूज करते हो तो। तो इस, दोस्तों ये दो ट्रिक जो है उसमें मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों एक तो होगा कि दोस्तों आप अपने gb WhatsApp में blue tick को कैसे hide कर सकते हैं, और दोस्तों आप सिर्फ एक बंदे के लिए भी अपना blue tick जो है उसे hide कर सकते हो। और दूसरे setting में दोस्तों आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि आप, आपको कोई भी message करेगा और दोस्तों आप जब तक उसका reply नहीं करोगे तब तक दोस्तों सामने वाले को जो है आपका blue tick जो है वो शो नहीं करेगा। तो दोस्तों ये दोनों ट्रिक बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, और अगर दोस्तों आपको ये दोनों ट्रिक जानना होगा तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहेगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज दोस्तों एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में वीडियो को एक लाइक भी जरूर कर लेना।
तो फ्रेंड।
gb WhatsApp में blue tick की सबसे फर्स्ट setting जो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, जिसे ऑन करने के बाद दोस्तों सामने वाले को, अगर दोस्तों आपको सामने वाला बंदा message करता है और दोस्तों जब तक उस message का reply नहीं करोगे दोस्तों आप, तब तक दोस्तों उसको सामने वाले को जो है आपका blue tick जो है वो शो नहीं करेगा। जैसे कि दोस्तों आपको वीडियो में लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूं। अगर दोस्तों ये सेटिंग्स को जानने के बाद दोस्तों आप 100% इस ट्रिक का जरूर इस्तेमाल करोगे अगर आप gb WhatsApp use करते हो तो। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आप सभी को एक दूसरे को message करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाले, इस वाले WhatsApp से मैं इस वाले WhatsApp में message करके दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने हाई को जो है यहाँ पे सेंड कर लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो है डबल टिक भी आ गया है और यहाँ पे मुझे message भी रिसीव हो गया है। तो इसे मैं जैसे ही रिसीव कर लेता हूँ तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे blue tick जो है वो शो, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे blue tick जो है, blue tick जो है वो शो कर रहा है। तो दोस्तों अभी वो, वो सेटिंग्स करने के बाद आप सभी को मैं दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो वो सेटिंग्स करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, आपको अपने gb WhatsApp के होम स्क्रीन के ऊपर थ्री डॉट मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जाना है जीबी setting पे। जीबी setting पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आपको जाना है। इस पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे आप देख सकते हो show blue tick after reply. तो दोस्तों ये वाला ऑप्शन जो है आपको इस तरह से ऑन कर लेना है। इतना setting करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी को मैं message करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स वापस यहाँ से मैं आप सभी को एक message करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने message को जो है वो सेंड कर लिया है, यहाँ पे डबल टिक भी आ गया है और यहाँ पे मैं message रिसीव कर लेता हूँ। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने जैसे ही message, message को रिसीव किया फिर भी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे blue tick जो है वो शो नहीं कर रहा है। अभी दोस्तों मैं इस message का reply कर देता हूँ आप सभी के सामने, आप देख सकते हो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इस मैसेज का मैंने रिप्लाई कर दिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही रिप्लाई किया तुरंत ही यहाँ पे blue tick शो करने लगा। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मैसेज सेंड किया, यहाँ पे रिसीव भी कर लिया, फिर भी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा नेटवर्क स्लो है इसके लिए दोस्तों, नहीं तो यहाँ पे blue tick जो है वो शो नहीं करेगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ डबल टिक शो कर रहा है, blue tick शो नहीं कर रहा है। जैसे ही दोस्तों मैं इसे इसका रिप्लाई करता हूँ तो तुरंत ही यहाँ पे blue tick शो हो जाता है। तो दोस्तों ऐसी सेटिंग्स करने के लिए दोस्तों आप सबको मैं बता चुका हूं कि gb WhatsApp में प्राइवेसी की एंड सिक्योरिटी वाले सेटिंग में जाके दोस्तों आपको वो वाला ऑप्शन ऑन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आप, आप जब तक सामने वाले को रिप्लाई नहीं करोगे तब तक सामने वाले को जो है आपका blue tick जो है वो शो नहीं करेगा। तो बहुत ही अमेजिंग setting है दोस्तों, मैं तो हंड्रेड परसेंट इस ट्रिक का यूज करता ही करता हूँ। तो अगर दोस्तों आप भी यूज करना चाहते हो तो दोस्तों बस दोस्तों आपको वो ऑप्शन जो है इसे ऑन कर लेना है। तो फ्रेंड्स gb WhatsApp की दूसरी blue tick की सेटिंग्स के बारे में यहाँ पे मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, जिसमें बताऊंगा कि दोस्तों आप अपना यानी कि अपना blue tick को कैसे हाइड कर सकते हो। और दोस्तों अगर दोस्तों आप सिर्फ एक बंदे के लिए blue tick hide करना चाहते हो तो उसे कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी को बता देता हूँ कि आप blue tick को हाइड कैसे कर सकते हो। जैसे ही दोस्तों आप किसी को भी चैट करोगे उसके बाद दोस्तों आपका blue tick जो है किसी को भी शो नहीं करेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आप सभी को एक एक मैसेज भी करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने हाई सेंड कर लिया है और यहाँ पे मैं जैसे ही मैसेज रिसीव करता हूँ तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो है मेरा blue tick जो है वो शो नहीं कर रहा है, क्योंकि दोस्तों मैंने इसे हाइड करके रखा है। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या सेटिंग करना होगा आप सभी को मैं बता देता हूँ। तो उसके लिए दोस्तों आपको अपने gb WhatsApp के होम स्क्रीन पे आ जाना है और यहाँ पे इस थ्री डॉट पे वापस आपको क्लिक करना है और जाना है जीबी Setting पे। जीबी Setting पे जाने के बाद दोस्तों वापस आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइवेसी, तो कॉन्टेक्ट वाले ऑप्शन पे आप जिसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो hide blue tick. तो दोस्तों ऐसे hide blue tick का ऑप्शन पे आपको इस, इस तरह से ऐसे टिक मार्क लगा लेना है और यहाँ से इसे ओके कर लेना है। इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों आप किसी को भी gb WhatsApp में आप किसी को भी चैट करोगे तो दोस्तों आपका blue tick जो है वो शो नहीं करेगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे एक मैसेज कर दिया है मैंने, यहाँ पे मैसेज आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ से मैं रिसीव भी कर लेता हूँ। फिर भी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे blue tick जो है वो शो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये सेटिंग करने के बाद दोस्तों आप अपने gb WhatsApp में किसी को भी चैट करोगे तो दोस्तों आपका blue tick जो है वो सामने वाले को शो नहीं करेगा, जैसे कि यहाँ पे blue tick शो नहीं कर रहा है। और दोस्तों आपको लगता है कि सिर्फ एक बंदे को जो है आपका blue tick दिखना नहीं चाहिए तो उसका सेटिंग्स कैसे करना है वो मैं आप सभी को अभी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो दोस्तों वो आपको blue tick का सेटिंग जो किया है उसे ऑफ कर देना होगा, तो, नहीं तो दोस्तों हर किसी को आपका blue tick जो है वो दिखेगा नहीं। तो दोस्तों इस सेटिंग्स को मैं वापस हटा देता हूँ। तो इसे हटाने के बाद दोस्तों सिर्फ, सिर्फ अगर आपको सिर्फ एक बंदे के लिए वो सेटिंग्स करना है तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, समझ लो मैं इस वाले बंदे के इस वाले बंदे का blue tick जो है हाइड करना चाहता हूँ, जैसे कि दोस्तों मैं मैसेज करूंगा तो दोस्तों इसको मेरा blue tick जो है वो शो नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों क्या करना होगा आपको, सिंपली दोस्तों आपको उसकी चैट को जो है ओपन करना है। जैसे कि दोस्तों मैं इसकी चैट को ओपन कर लेता हूँ। करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे उसकी प्रोफाइल पिक पे ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों उसकी प्रोफाइल यहाँ पे शो करने लगेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको कस्टम प्राइवेसी करके। तो इस वाले ऑप्शन को आपको इस तरह से ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हाइड blue tick और हाइड सेकंड टिक, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे सिर्फ आप एक बंदे के लिए वो सब setting जो है वो हाइड कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि hide blue tick के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों hide blue tick यानी कि blue tick को हाइड करने के लिए सिंपली इस वाले ऑप्शन को आपको इस तरह से ऑन कर लेना है और यहाँ से इसे ओके कर लेना है। इतना setting करने के बाद दोस्तों आप इस बंदे को जितने भी चैट करोगे दोस्तों, फिर भी दोस्तों आपको ये बंदा कितना भी मैसेज करेगा फिर भी दोस्तों इसको जो है blue tick शो नहीं करेगा। और दोस्तों बाकी के सब लोगों को आपका blue tick जो है वो शो करेगा, सिर्फ दोस्तों इस बंदे को जो है आपका blue tick जो है वो शो नहीं करेगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मैसेज को रिसीव कर लिया, फिर भी दोस्तों यहाँ पे इसे blue tick जो है वो शो नहीं कर रहा है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मैसेज कर लिया, फिर भी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसे जो है मेरा blue tick जो है वो शो नहीं कर रहा है। यहाँ पे फिलहाल नेटवर्क स्लो है इसके लिए दोस्तों, नहीं तो दोस्तों इसे blue tick शो नहीं करेगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो। और सिर्फ दोस्तों इस तरह से दोस्तों आप सिर्फ एक बंदे के लिए भी blue tick hide कर सकते हो और नहीं तो दोस्तों आप हर किसी के लिए भी हाइड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आप सभी को gb WhatsApp में जो ये दो blue tick की setting है इसके बारे में बता चुका हूँ। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you दोस्तों।